Hello everyone, welcome to TheGeoecologist GS। मैं हूं डॉक्टर कृष्णानंद और आप देख रहे हैं हमारा NCERT सीरीज जिसमें class 11th का प्रैक्टिकल वर्क इन Geography हम शुरू कर चुके हैं और उसमें ये फोर्थ वीडियो है जो कि है Map Projections के ऊपर। अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज़ हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, देखिए अभी तक हमने क्या-क्या कवर किया है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में ये वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि हमारा रीच बढ़ सके। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, अपने कमेंट्स ज़रूर छोड़िए और अगर आपको हमारे PAID COURSES की जानकारी चाहिए तो हमारे website TheGeoecologist dot com पे जाके आप देख सकते हैं। तो आइए आज के इस वीडियो में सीखते हैं डिटेल्स ऑफ map projection. तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये है चैप्टर नंबर 4, टाइटल है map projection. अब सबसे पहला सवाल है कि ये map projection क्या होता है और इसकी जरूरत क्यों पड़ी, क्यों हमें इसको बनाने की जरूरत है। तो अभी तक आपने अगर सीखा है कि एक मैप बनाने के लिए आपको स्केल की जरूरत होती है, उसी तरीके से और डिटेल के लिए अगर आपको एक थ्री डायमेंशनल स्फीयर को two dimensional flat sheet of paper पे प्रोजेक्ट करना है तो आपको प्रोजेक्शन क्रिएट करना पड़ता है। तो प्रोजेक्शन क्यों जरूरी है? क्योंकि आप देखते हैं कि अर्थ एक स्फीयर है जिसपे बहुत सारे पैरेलल लाइंस हैं जो कि लैटिट्यूड्स हैं और जो आप देखेंगे सेमी सर्कल जो है आपका लॉन्गिट्यूड्स है। अब इनको अगर हम कट कर दें, इमेजिन करिए कि इसको हम कट करें और इसको एक हम प्लेन शीट ऑफ पेपर पे ट्रांसफॉर्म करें, राइट। इसी चीज को अगर हम कट कर दें कैंची से, एक बॉल है और उसको फ्लैट कर दें तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, राइट, समथिंग लाइक दिस। तो ये जब ऐसा दिखेगा तो पैरेलल लाइंस ऐसे पूरी खुल जाएगी। मैं होप करता हूं कि आप इमेजिन कर पा रहे हैं कि एक बॉल है, उसको हमने काट दिया और फ्लैट शीट ऑफ पेपर पे बिछा दिया। तो यही हमने क्या किया, इसको प्रोजेक्ट कर दिया, इसके ऊपर थ्री डायमेंशनल चीज को टू डायमेंशनल पे प्रोजेक्ट किया। तो इसी को हम map projection कहते हैं। तो क्योंकि हमें मैपिंग करनी है जो कि टू डायमेंशनल है और रियलिटी जो वर्ल्ड है वो थ्री डायमेंशनल है, तो इसी के लिए प्रोजेक्शंस का इस्तेमाल होता है। अब और डिटेल में थोड़ा इसमें हम देखते हैं कि NCERT क्या कहता है। तो इसमें देखेंगे कि it is method of transferring graticule of latitude and longitude on a plane surface. अब एक शब्द यूज किया गया है ग्रेटिक्यूल। तो अभी जो आपको मैंने ये दिखाया, ये जो network of latitude and longitude है, इसको क्या बोलते हैं, इस नेट को क्या कहते हैं, ग्रेटिक्यूल कहते हैं। मतलब ग्रेटिक्यूल क्या है, एक सिस्टम ऑफ या एक grid of latitude and longitude है, राइट। अब यहां बात करते हैं कि ग्लोब जो हम बनाते हैं वो एक एक्यूरेट रिप्रेजेंटेशन होता है, three D representation of the earth. लेकिन हमको मैप पे अगर उसको बनाना हो तो हमें टू डायमेंशनल चाहिए, जिसके लिए हमें ये नेटवर्क ऑफ ग्रेटिक्यूल चाहिए होता है। यही बातें यहाँ पहले पैराग्राफ में दी गई है। तो कहा गया है कि ग्लोब का अपना लिमिटेशन है, जैसे ये एक्सपेंसिव है, ये हर जगह आप लेके जा नहीं सकते, और हर डिटेल इस पे नहीं दिखा सकते। इसके लिए ही आपको क्या करना है, मैप बनाना है। और मैप बनाने के लिए आपको ग्लोब से मैप बनाने के लिए क्या चाहिए, प्रोजेक्शन चाहिए। ये बात यहाँ पे क्लियरली दिया हुआ है। अब बात करते हैं इसी चीज को कि NCERT क्या कहता है नीड फॉर map projection में और डिटेल में, कि आपको एक्यूरेसी तो चाहिए ही, लेकिन हर जगह आपको डिटेल में दिखाना ग्लोब पे पॉसिबल नहीं है, राइट। तो एक्यूरेटली आप लार्ज स्केल मैप बनाते हैं फ्लैट शीट ऑफ पेपर पे, और यहीं पे आपका काम आता है properties like shape, size, direction, ये सब ठीक होना चाहिए, तभी आप चीजों को समझ पाएंगे कौन सा चीज कहाँ है, कितनी दूरी पे है, कैसे ट्रैवल करेंगे, कौन सा चीज का लोकेशन कहाँ है, तो उससे लोकेशनल एनालिसिस करते हैं हम Geography में। बहुत सारी बातें इससे जुड़ी हुई हैं। तो आप देखेंगे कि डिस्टॉर्शन जो है वो क्या होता है, जब भी आप इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर या सदर्न हेमिस्फीयर में, तो डिस्टॉर्शन बढ़ जाता है। अब इसका क्या मतलब है, तो किसी भी चीज को प्रोजेक्ट करना हो तो इसका सिंपल एक साइंस एक्सपेरिमेंट क्या होता है, उसको आप हैंग कर दीजिए बॉल को और यहाँ पे एक लाइट का सोर्स लगा दीजिए, तो ये क्या करेगा, इसको प्रोजेक्ट करेगा एक दीवार पे, राइट। तो ये जो चीज होगी इस पे, ये इसके ऊपर आ जाएगी, प्रोजेक्ट हो जाएगी, राइट। इसी को हम बोलते हैं प्रोजेक्शन। अब बात उठती है कि हमारा लाइट कहाँ पे है। अगर लाइट हमने यहां लगा दिया है, लाइट हमने यहां लगा दिया है, लाइट हमारा इक्वेटर के आसपास लगा दिया है, मतलब बॉल के हिसाब से, स्फीयर के हिसाब से समझिए, तो जहां जहां लगाएंगे उसका प्रोजेक्शन वैसा बनेगा, राइट। सारे डायरेक्शंस में लाइट जाएगा और आप यहाँ पे एक प्लेन शीट ऑफ पेपर लगा देंगे, वहां पे आपको प्रोजेक्शन मिलेगा। तो कहां पे लगाएंगे तो प्रोजेक्शन कैसा मिलेगा, उसी के आधार पे प्रोजेक्शन के टाइप्स होते हैं, राइट। आप ये बॉल एक्सपेरिमेंट अगर गूगल करेंगे तो आपको इमेजेस भी मिल जाएगी। एक आइडिया से मैंने आपको यहां बताने की कोशिश की कि क्या होता है। तो बेसिकली लाइट को आप थ्रो करते हैं और वो ही उसको प्रोजेक्ट करता है आपके शीट ऑफ पेपर पे। ऐसा इमेजिन करके आप समझ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे डायग्राम तो बहुत दिया नहीं है इस चीज को लेके, तो इसको हम ट्रेस करते हैं इसीलिए पेपर पे। तो ग्रेटिक्यूल को हमको क्या करना होता है, transpose is the word, transfer करना होता है प्लेन शीट ऑफ पेपर में, इसी को map projection कहते हैं। इसके अलावा कुछ कुछ शब्द हैं जो आप जरूर सीखिए, जैसे map projection तो हमने बात की, यहां है लेक्सोड्रोम या रम्ब लाइन कहा जाता है। अब ये क्या है, ये एक ऐसा स्ट्रेट लाइन है जो कि एक साइंटिस्ट थे मर्केटर, मर्केटर ने प्रोजेक्शन क्रिएट किया, जिसको आप बोलेंगे कि मर्केटर प्रोजेक्शन पे बहुत कॉमनली आज के वॉल मैप्स बनाए जाते हैं, वर्ल्ड मैप्स मर्केटर प्रोजेक्शन पे क्रिएट होते हैं, राइट। और इसमें भी अगर आप जीआईएस के स्टूडेंट होंगे, ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम में, तो देखेंगे सबसे कॉमन प्रोजेक्शन है यूटीएम प्रोजेक्शन, जिसमें India को भी रिप्रेजेंट करते हैं, यूनिवर्सल ट्रांसवर्स मर्केटर कहते हैं इसको, राइट। तो मर्केटर प्रोजेक्शन में आप देखेंगे एक स्ट्रेट लाइन का इस्तेमाल होता है, राइट, जो कि किसी दो पॉइंट को ज्वाइन करता है और इसमें बियरिंग कांस्टेंट होता है, मतलब कोई डिस्टॉर्शन नहीं। अगर पॉइंट ए यहाँ है, पॉइंट बी यहाँ है, तो ये अक्रॉस द ग्रिड जाएगा स्ट्रेट लाइन। इसको हम क्या बोलेंगे? लेक्सोड्रोम या रम लाइन। इसकी जरूरत क्यों है? नेविगेशन के लिए, राइट। तो आप डायरेक्शंस को प्रिजर्व कर सकते हैं इसमें, राइट। तो determining the directions during navigation, ये बात को ध्यान रखिए। अब आता है great circle, it represents shortest route between two points. इन दो पॉइंट्स के बीच में शॉर्टेस्ट रूट को बताता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको समझ आएगा। इसको मैप भी दिया गया है, ऐसे ही यहाँ पे दिया है होमोलोग्राफिक प्रोजेक्शन। तो देखेंगे projection in which network of latitude and longitude, यानी कि graticule, is developed in such a way that every graticule on the map is in equal area, right. तो होमो मींस सिमिलर, ग्राफिक, तो इसका मतलब इक्वल एरिया प्रोजेक्शन है, जहां पे एरिया डिस्टॉर्ट नहीं होता, हर ग्रिड इक्वल एरिया शो करता है सिंपल वे में। और ऑर्थोमॉर्फिक, जहां भी ये शब्द ऑर्थो लग जाए यानी शेप की बात होती है, राइट। तो ऑर्थोमॉर्फिक मतलब शेप को प्रिजर्व करना, राइट, शेप डिस्टॉर्ट नहीं हो जिसमें, जहां पे माउंटेन है, वैलीज है, प्लेन्स है, राइट, तो इसके शेप प्रिजर्व हो। अगर हम प्रोजेक्ट करें कोई चीज को, कॉन्टिनेंट्स को, ओशन को, तो शेप डिस्टॉर्ट ना हो चीजों का, राइट, ये जरूरी है। तो इनके लिए हम ऑर्थोमॉर्फिक प्रोजेक्शंस का इस्तेमाल करते हैं। तो अब देखते हैं कि और क्या-क्या चीजें दी गई हैं इसमें elements of map projection में। सबसे पहला कॉन्सेप्ट है रिड्यूस्ड अर्थ। ये और कुछ नहीं है, जैसे आपने स्केल का कॉन्सेप्ट पढ़ा था, अब थ्री डी के हिसाब से सोचिए तो जो बड़ा अर्थ है उसको आप क्या कर रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हैं एक ग्लोब के अंदर। तो model of the earth is represented by the help of a reduced scale, right, on a flat sheet of paper. तो सबसे पहले क्या करते हैं, जब भी हम प्रोजेक्शन करते हैं हमको रिड्यूस्ड अर्थ का कैलकुलेशन करना होता है, आप देखेंगे प्रैक्टिकल में। और ये जो है हमें डायमीटर का इक्विवेलेंट बनाना होता है। अर्थ का एक्चुअल डायमीटर कितना होगा, एक्चुअल रेडियस कितना होगा, उसका सोचिए आप अगर छोटा करके उसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो आप कितना गुना छोटा करेंगे उसको पेपर पे ट्रांसफर करने के लिए। यही है रिड्यूस्ड अर्थ। फिर आता है parallels of latitude, meridians of longitude, जो कि हम पिछले लेक्चर में बात कर चुके हैं। तो आप देखिए ईस्ट से वेस्ट पैरेलल्स है, नॉर्थ टू साउथ जो है वो लॉन्गिट्यूड है। इस पे हम और ज्यादा समय यहाँ नहीं दे रहे हैं, आपने पिछले वीडियो को अगर देखा हो तो वहां डिटेल में हमने बात की। अब है ग्लोबल प्रॉपर्टी, जो कि चौथा पॉइंट है। और इसमें आप देखेंगे कि map projection को प्रिपेयर करने से पहले आपको कुछ ग्लोबल प्रॉपर्टीज ध्यान में रखनी पड़ती है। ऑल्दो ये आपका काम नहीं है, जियोडेसी में जो लोग काम करते हैं या जो लोग बनाते हैं इंडस्ट्री में, एज अ स्टूडेंट बस आपको ये समझना चाहिए कि क्या इसके पीछे प्रोसेस है। इतना सिंपल नहीं है कि बस मैप आपके सामने है और बड़ा आसान है। इसके पीछे इतनी बातों का ध्यान रखना होता है जो कि आपको समझना चाहिए कि distance between any given points in a region, shape of the region, size और area of the region in accuracy and direction of any one point. अब जो आप शेप की बात करते हैं, अगर मैं बोलूं कि श्रीलंका कुछ ऐसा शेप का है अगर हमारा डिस्टॉर्ट कर देंगे प्रोजेक्शन तो कुछ ऐसा भी हो सकता है, कुछ और हो सकता है। इसके लिए शेप प्रिजर्व करना भी बहुत जरूरी है, पॉइंट में एक्यूरेसी है, रीजन में एक्यूरेसी है, तभी जो वर्ल्ड मैप आपको दिखता है वो एक्यूरेट दिखता है। इन सब चीजों का ध्यान रखना होता है। अब आता है टाइप्स यानी क्लासिफिकेशन ऑफ map projection. तो अलग-अलग ड्राइंग टेक्निक है, कंस्ट्रक्शन टेक्निक है, अंडरस्टैंडिंग है। तो हम देखेंगे इसमें आप ड्राइंग टेक्निक के आधार पर अगर क्लासिफाई करें तो इसको कहते हैं पर्सपेक्टिव एंड नॉन पर्सपेक्टिव, और तीसरा जो है कन्वेंशनल या मैथमेटिकल। ये तीन चीज है। तो क्या-क्या है सीख लीजिए। पर्सपेक्टिव, राइट, तो पर्सपेक्टिव होता है जो आपका थॉट प्रोसेस से इनेबल्ड होता है, can be drawn through the help of a source of light by projecting image of a network of parallels and meridians of a globe on developable surface, right. आपका लाइट यहां से चमक रहा है, अब आपने क्या किया, अपने ग्लोब को यहां रखा और सरफेस को यहां रखा और जो भी प्रोजेक्शन हुआ इसका वो आपने इसके ऊपर ट्रांसफर कर दिया। ये है perspective projection, right. Non perspective projection क्या होगा फिर? Developed without the help of source of light or casting shadows on surfaces which can be flattened. अब इसमें लाइट का इस्तेमाल नहीं करते, इसमें लाइट हटा देंगे और समझेंगे कि ये हम इसके मार्कर्स ले लेंगे और ये मार्कर को यहाँ ट्रांसफर कर देंगे। ये हो गया नॉन पर्सपेक्टिव। और मैथमेटिकल और कन्वेंशनल क्या है? वो है जो कि मैथमेटिकल कंप्यूटेशन फॉर्मूला से डिराइव करके हम एक इमेज को प्रोजेक्ट करते हैं। तो ये ध्यान रखिए कि लाइट वाला प्रोजेक्शन, बिना लाइट वाला और मैथमेटिकल प्रोजेक्शन, यानी पर्सपेक्टिव, नॉन पर्सपेक्टिव, मैथमेटिकल, ये तीनों बातों को ध्यान रखना है। अब आता है डेवलपेबल सरफेस क्या है, एक ऐसा सरफेस जिसको डेवलप किया जा सके, so which can be flattened and on which a network of latitude and longitude can be projected. ऐसे सरफेस को बोलेंगे डेवलपेबल सरफेस, राइट। तो नॉन डेवलपेबल सरफेस भी समझ लीजिए क्या होगा। नॉन डेवलपेबल सरफेस है जिसको फ्लैटन नहीं किया जा सके, श्रिंक नहीं किया जा सके, राइट। तो अगर आप उसको करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, क्योंकि वो डेवलपेबल नहीं है तो क्या होगा, टूट जाएगा, ब्रेक कर जाएगा, श्रिंक कर जाएगा, एरिया कुछ भी प्रिजर्व नहीं होगा उसके ऊपर। तो इसी के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, डेवलपेबल सरफेस है कि नहीं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका। तो ग्लोब और spherical surface has a property of non developable surfaces, right. Whereas cylinder क्या है या कोन क्या है, इसको कहते हैं डेवलपेबल सरफेस। यानी अगर मैं एक ग्लोब को काटूंगा तो वो बहुत अच्छे से टू डी में अच्छे से रिप्रेजेंट नहीं होगा क्योंकि कर्वेचर है उसमें। लेकिन वहीं अगर मैं एक सिलेंडर को ले लूं और इसको मैं अगर काटूं और दोनों तरफ, तो ये ऑलमोस्ट आपका एक रेक्टेंगल की तरह दिखेगा। और ऐसे ही अगर मैं एक कोन को ले लूं और इसको काट दूं तो आप सोच सकते हैं ये ऑलमोस्ट लाइक ऐसा कुछ आपको पूरा प्रोजेक्ट करेगा कोन जब कटेगा तो। ये चीजें बहुत ध्यान से समझने वाली हैं और रखने वाली हैं, राइट। तो cylindrical projection यूज होता है, conical projection यूज होता है, zenithal projection होता है यूज, क्योंकि ये सब डेवलपेबल सरफेस है, राइट। अब यहाँ पे आप देखिए कि conical projection कैसे करेंगे। कोन, आप आइसक्रीम कोन खाते हैं, उसको अगर आप पेपर का कोन ले लें और कट करें और फ्लैट बना दें तो कुछ आपको ऐसा दिखेगा इमेज, राइट, ऐसा कुछ पिक्चर दिखेगा, राइट। और इसी को अगर आप फोल्ड कर देंगे तो कोन कुछ ऐसा दिखेगा, राइट। तो यही चीज है डेवलपेबल सरफेस का जो यहाँ दिया गया है, और इसी में conical projection हुआ। फिर zenithal projection क्या है? Directly obtained on a plane surface when plane touches the globe at a point and graticule is projected on it. यानी आप क्या करते हैं, इस तरीके से फ्लैटेंड ग्लोब को प्रोजेक्ट करते हैं, और नाम ही है जेनिथ, यानी इसमें पोलर एरियाज बहुत अच्छे से दिखाए जा सकते हैं zenithal projection में, राइट। अब देखिए क्या मैं कह रहा था, ये है कोन, इसको हमने कट किया और एक स्टैंडर्ड पैरेलल भी ले लिया, ये हो गया conical projection, राइट। तो आप देख सकते हैं कोई एक स्टैंडर्ड लाइन ले लिया, तो इसमें हमेशा एक स्टैंडर्ड पैरेलल लिया जाता है। अब आप बात करेंगे स्टैंडर्ड पैरेलल क्यों लिया जाता है। स्टैंडर्ड पैरेलल लिया जाता है ये दिखाने के लिए कि बेस्ट फीचर्स जो है वो उसके आसपास है, यानी एरिया, शेप, साइज, ये सब सबसे ज्यादा प्रिजर्व्ड कहाँ है, एक्यूरेट कहाँ है, स्टैंडर्ड पैरेलल के पास। यानी स्टैंडर्ड पैरेलल से जैसे जैसे आप दूर जाएँगे, चांसेस क्या है, एरिया, डिस्टेंस, ये सब शेप डिस्टॉर्ट हो जाएगा, राइट। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस इसीलिए स्टैंडर्ड पैरेलल को दिया जाता है, जो कि आप देखेंगे ऐसे प्रोजेक्शन में कि प्रोजेक्शंस को स्टैंडर्ड पैरेलल के साथ बनाया जाता है, राइट। ऐसे ही और भी प्रोजेक्शन होते हैं, तो आप देखेंगे कि tangential to a point between pole and equator, तो उसको ऑब्लिक प्रोजेक्शन कहते हैं, राइट। ऐसे ही पोलर प्रोजेक्शन है, इक्वेटोरियल प्रोजेक्शन है, तो ये सब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है। अब आते हैं ग्लोबल प्रॉपर्टीज पे, जैसे होमोलोग्राफिक प्रोजेक्शन की बात तो थी, इक्वल एरिया प्रोजेक्शन बनाते हैं। ऑर्थोमॉर्फिक यानी ट्रू शेप प्रोजेक्शन, जहां पे shape of the country matter करता है, उसको हमको ऑर्थोमॉर्फिक में बनाना होता है। ऐसे ही एजिमुथल है या ट्रू बेरिंग प्रोजेक्शन है, इसको डायरेक्शन स्पेसिफिक बनाया जाता है, जहां डायरेक्शन को आपको प्रिजर्व करके रखना है, राइट। इक्विडिस्टेंस या true scale projection where distance या स्केल इज करेक्टली मेंटेन, यानी आपको अगर ए से बी जाना है तो डिस्टेंस गड़बड़ नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका सब गड़बड़ हो जाएगा, कितना फ्यूल लगेगा, कितना टाइम लगेगा, नहीं कैलकुलेट कर पाएंगे, राइट। और फिर चौथा दिया है सोर्स ऑफ लाइट पे, तो सोर्स ऑफ लाइट में एक पुराने समय में एक इंस्ट्रूमेंट था, एक पोल जैसा आप समझ सकते हैं, जिसको नोमोन कहते थे। अब सनशाइन यहाँ पे है तो प्रोजेक्शन यहाँ होता था, सनशाइन यहाँ है तो प्रोजेक्शन यहाँ होता था, सनशाइन यहाँ है तो प्रोजेक्शन यहाँ होता था। ऐसे नोमोनिक प्रोजेक्शन जो है वो क्या करते थे, हम क्रिएट करते थे बहुत एंशिएंट में, ग्रीक्स, रोमन्स, उन सबसे भी पहले, राइट। तो आप देखेंगे ये नोमोनिक प्रोजेक्शन जो है वो एसीरियन अरिथमेटिक से निकल के आता है, Greeks and Roman civil, you know, उससे पहले के सिविलाइजेशन से। तो नोमोनिक प्रोजेक्शन यूज किया जाता है क्या, सेंटर ऑफ द ग्लोब के लिए, राइट। यहाँ पे लाइट कहाँ होगा, सेंटर ऑफ द ग्लोब में, यानी यहाँ है। आप सोचिए कि यहाँ पे स्फीयर है, स्फेरिकली सोचिए पहले, थ्री डी में सोचिए, यहाँ लाइट लगा दिया, अब लाइट यहाँ से चारों तरफ जा रहा है, राइट। अब इसको अगर हम प्रोजेक्ट करेंगे और यहाँ पे एक पेपर लगा देंगे तो हम यहाँ पे देखेंगे ये सारी चीजें हमें यहाँ पे मिल जाएंगी प्रोजेक्शन, तो हम इस एरिया को दिखा सकते हैं यहाँ पे, राइट। तो सेंटर में अगर लाइट है तो उसको हम बोलेंगे नोमोनिक प्रोजेक्शन। स्टीरियोग्राफिक फिर क्या होगा, तो आप देखिए स्टीरियोग्राफिक प्रोजेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पे सोर्स ऑफ लाइट कहाँ है, सोर्स ऑफ लाइट है पेरीफेरी ऑफ द ग्लोब पे। यानी अगर मैं इसको थोड़ा सा बता देता हूं ड्रॉ करके ताकि आपकी क्लैरिटी हो जाएगी, तो आप देखिए अगर मेरा ग्लोब यहाँ है और मेरा लाइट यहाँ है, राइट। अब ये इक्वेटर है, ये आप मान सकते हैं जो जीरो डिग्री मेरिडियन है। अब लाइट अगर यहाँ है तो ये लाइट चारों तरफ जाएगा, ऐसे जाएगा, और यहाँ पे पेपर रख के हम प्रोजेक्शन को यूज करेंगे इस लाइन के ऊपर, तो इसको बोलेंगे स्टीरियोग्राफिक। पेरीफेरी पे लाइट है, राइट। ऑर्थोग्राफिक क्या होगा, जहां पे सोर्स ऑफ लाइट जो है वो इन्फिनिटी पे है, यहाँ पे है और सोर्स ऑफ लाइट कहीं दूर से आ रहा है इन्फिनिटी पे, राइट। तो यहाँ पे पीस ऑफ पेपर है, इस पे हम पूरा प्रोजेक्ट करेंगे। तो इस तरीके से प्रोजेक्शंस बनाए जाते हैं। मैं इमेज के साथ डायग्राम बना बना के आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि अभी हम ऑनलाइन देख रहे हैं इसको, बोर्ड नहीं है मेरे पास, क्योंकि ये प्रैक्टिकल वर्क ऑफ Geography है, इसको एक्चुअली क्लासरूम में, लैब में पढ़ाया जाना चाहिए, राइट। थियोरेटिकली समझना सिर्फ लाइंस में इसको डिफिकल्ट होगा, प्रोजेक्शन चीज ही ऐसी है। लेकिन मैं आशा करता हूं कि जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं वो आप समझ रहे हैं कि लाइन्स में क्या लिखा हुआ है। अब इसका कंस्ट्रक्शन दिया गया है, और कंस्ट्रक्शन क्योंकि एक आपको प्रैक्टिकल करके देखना है, तो मैं आशा करता हूं कि इन सब आइडियाज के बाद आप खुद कंस्ट्रक्ट कर पाएंगे। इसमें एग्जाम्पल दिया है कि कैसे स्टैंडर्ड पैरेलल के साथ कंस्ट्रक्ट करते हैं, कैसे रिड्यूस्ड अर्थ पहले क्रिएट करते हैं, फिर स्टैंडर्ड पैरेलल मार्क करते हैं, कंस्ट्रक्शन के आपको स्टेप्स हैं। और इसमें क्वेश्चन अगर आप देखेंगे एग्जामिनेशन में तो इससे बड़ा आता है कि इनकी प्रॉपर्टीज क्या है, एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेज क्या है। तो आप देखिए ये जो प्रोजेक्शन है हमारा पहला कि conical projection with one standard parallel, तो conical projection का प्रॉपर्टी क्या क्या है, ये है conical projection, आप देख सकते हैं, और एक स्टैंडर्ड पैरेलल है इसमें ये। तो इसका प्रॉपर्टीज आप समझिए क्या है। All parallels are arcs of concentric circle, right, and equally spaced. तो आप देख सकते हैं कि एक conical projection में सारा जो है वो क्या है। अगर इसको आपको और क्लियरली समझना हो तो आप पूरा ही सर्कल ड्रॉ कर लीजिए, ये कुछ ऐसा है, आप समझ सकते हैं, राइट। हम आधा दिखाते हैं बट समवेयर ये ऐसा कुछ रिप्रेजेंटेशन है, इजंट it. अब ये है नॉर्थ पोल, अगर मैं मानूं तो, तो नॉर्थ पोल से आप सारे एरिया की तरफ देखेंगे तो आप देखेंगे कि ये एक स्टैंडर्ड पैरेलल की तरह हमने प्रोजेक्ट किया, राइट। ऐसे ही आप देखेंगे कि scale along all meridians is true, मतलब मेरिडियन के अलोंग, ये जो मेरिडियंस हैं इसमें स्केल ठीक है, यानी आप जो मेजरमेंट करेंगे वो ठीक आएगा। ऐसे करके इसको आपको समझना चाहिए, राइट। और meridians become closer to each other towards pole, आप देख सकते हैं जैसे पोल की तरफ जाते हैं तो पास आ जाता है meridian. Projection is neither equal area nor orthomorphic, इसमें ध्यान रहे कि इक्वल एरिया नहीं है और शेप भी प्रिजर्व नहीं होगा कंट्रीज का, राइट। तो इसी में लिमिटेशन दिया हुआ है और यूसेज दिया है। तो लिमिटेशन क्या है, एक्सट्रीम डिस्टॉर्शन, आप देख ही सकते हैं डिस्टॉर्शन होता है। Even within the hemisphere it's not suitable for representing large areas, ये छोटे एरियाज को रिप्रेजेंट करने के लिए है, राइट। और देखिए projection is commonly used for showing areas of mid latitude, यानी स्टैंडर्ड पैरेलल कहाँ है, चालीस डिग्री के आसपास, आपने देखा अभी। तो इस एरिया के लिए ये बेस्ट सूट करेगा जहां इसका स्टैंडर्ड पैरेलल है, इधर के लिए नहीं, इधर के लिए नहीं, ये बातें समझ के रख लीजिए। और देखिए ये Canadian Pacific railways, Trans Siberian railways और ये सारी जो चीजें हैं अपने यहाँ पे नर्मदा वैली, इन सबको दिखाने के लिए ये अच्छा माना जाएगा। तो स्मॉल एरियाज और स्टैंडर्ड मिड लैटिट्यूड एरियाज के लिए conical projection. Cylindrical equal area फिर कहाँ के लिए, देखिए इसको लैम्बर्ट प्रोजेक्शन भी कहते हैं। ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्शंस हैं, NCERT में कुछ दिया गया है, इसमें दो स्टैंडर्ड पैरेलल लेके बनाया गया है। अब देखिए, अब इसको कट करके हमने सिलेंडर को फैला दिया पेपर पे और इसमें दो स्टैंडर्ड पैरेलल लेना है, तो हमने दो स्टैंडर्ड पैरेलल ले लिया। कंस्ट्रक्शन ऐसे दिया हुआ है कि कैलकुलेट कर दिया हमने रिड्यूस्ड अर्थ, उसके बाद सेंटीमीटर इंटरवल और इंटरवल पे प्लॉटिंग आपको सिखाएंगे। मेरे ख्याल से स्कूल में कॉलेज में टीचर्स इसको लैब में सिखाते हैं, तो मैं इसको यहाँ पे बोर्ड पे तो नहीं, इसको एज एन इस वीडियो में तो नहीं बताऊंगा एक एक इतना सेंटीमीटर लाइन ड्रॉ करो, वो आप खुद करिए। बट थोड़ा रिविजन के लिए कि प्रॉपर्टीज क्या है, तो पैरेलल मेरिडियंस जो है वो स्ट्रेट लाइन से दिख रहा है इंटरसेक्ट करता हुआ। Polar parallel is also equal to equator. अब यहां गौर करिए, ये जो पोलर पैरेलल है ये भी इक्वेटर के बराबर है इसमें। और इसका इस्तेमाल कहाँ होगा, तो जहां स्टैंडर्ड पैरेलल होगा, suitable lying between 45 degree north and south latitude, right. तो इसके आसपास वाला, अब जहां पे आपको दिखाना हो tropical crops like rice, tea, coffee, rubber, sugar cane, right, यहाँ पे इसके डिस्ट्रीब्यूशन के मैप्स अगर आप बनाएं तो इस प्रोजेक्शन को यूज कर सकते हैं। ऐसे ही आया मर्केटर प्रोजेक्शन। मर्केटर प्रोजेक्शन में अगर आप देखेंगे तो क्या नाम है, मर्केटर जिराडस कैर्मर, राइट। इन्होंने 1569 में, जिसको आप एज ऑफ डिस्कवरी वाला समय कहते हैं, ये डच कार्टोग्राफर थे। सोचिए ईस्ट इंडिया कंपनी जो है डच और बाकी के सारे इनके Map Projections की वजह से ही दुनिया को पूरा एक्सप्लोर कर पाई। तो इसमें मैथमेटिकल फॉर्मूला यूज करके और रम लाइन लक्सोड्रोम क्रिएट करके बनाया जाता है, राइट। और इसका भी जीआईएस में आपको बताया मैंने यूटीएम प्रोजेक्शन इस्तेमाल होता है। अब इसको आप देखिए कंस्ट्रक्शन के लिए यहाँ पे सारा स्टेप्स दिया गया है एज यूजुअल और कुछ ऐसा दिखता है। तो मर्केटर प्रोजेक्शन में रफली आप देखेंगे कि majorly major chunk of the earth जो है वो उसमें एरिया प्रिजर्व्ड है, राइट। लेकिन जैसे पोल की तरफ जाएंगे तो डिस्टॉर्शन है, आप देखिए साइज ऑफ स्क्वायर्स बदल जा रहा है टुवर्ड्स पोल, राइट। तो इसको माना जाता है क्या कि ये एक्चुअली ट्रॉपिक्स के लिए बेस्ट प्रोजेक्शन है। आप देख सकते हैं खुद ही ट्रॉपिकल रीजन के लिए इसको बेस्ट प्रोजेक्शन माना जाता है। इसमें प्रॉपर्टीज दिया है, लिमिटेशन भी दिया है कि एग्जैजरेशन हायर लैटिट्यूड में पाया जाता है इसमें। तो कहाँ इस्तेमाल करेंगे, वर्ल्ड मैप के ऊपर। मेजर वर्ल्ड मैप्स आप देखेंगे मर्केटर प्रोजेक्शन में ही बना होता है। आपने अपने रूम में अगर टांग रखा है तो वहां भी देखिए वो मर्केटर प्रोजेक्शन पे बना हुआ वर्ल्ड मैप होगा। और जो आप कह रहे थे लॉक्सोड्रोम और ग्रेट सर्कल, आप देखिए इसमें ये जो ए से बी वाला डिस्टेंस वाला है ये लॉक्सोड्रोम है, राइट। और ग्रेट सर्कल से क्या फायदा है कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बताता है। मतलब आप सोचिए दिल्ली से अगर आपको न्यूयॉर्क जाना हो तो आप सोचेंगे कि डायरेक्ट क्यों नहीं चले जाते ऐसे, लेकिन नहीं जाते क्योंकि ये जो सर्कल है ये स्मॉल एरियाज को बताता है क्योंकि अर्थ जो है वो कर्व्ड है, यानी पहले फ्लाइट कहीं यूरोप जाती है, फिर यूरोप से यहाँ जाती है because of the shortest path. ये पाथ देखने में लग रहा है शॉर्ट, लेकिन होता है लंबा। इसीलिए हम देखेंगे कि फ्लाइट पाथ जो है वो सारी चीजें इस तरीके से बनाई जाती है। तो ये सारे इसके एप्लीकेशन है। ये बातें मेरे ख्याल से आपको अब तक समझ आ गई होंगी कि प्रोजेक्शंस का इस्तेमाल कहाँ होता है। और आजकल स्कूल में, कॉलेजेस में ये पढ़ाया तो जाता है हाथ से बनाने के लिए, लेकिन अब इसका इस्तेमाल हम डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम में करते हैं, जीआईएस में करते हैं। तो जीआईएस में जब आप मैपिंग करेंगे, सीखेंगे, तो देखेंगे वहां पे सेलेक्ट करना होता है कि आप कहाँ की बात कर रहे हैं, इसको जियो रेफरेंसिंग कहते हैं। तो जियो रेफरेंस किया जाता है और फिर उसमें प्रोजेक्शन सेलेक्ट किया जाता है कि आप इनमें से कौन सा प्रोजेक्शन चाहते हैं। अगर आपको पता ही नहीं है merits and demerits of projection, तो आप कैसे सेलेक्ट करेंगे कि इस एरिया के लिए कौन सा प्रोजेक्शन बेस्ट होगा। इसके लिए ये पढ़ना जरूरी है। सो मैं आशा करता हूँ आपको ये बातें समझ आई। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, नॉलेज को एक्सपैंड करने में हमारी मदद कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, please press the like button, do comment, and मिलते हैं अगले वीडियो में। Best wishes to all the learners. Enjoy.